नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपने YouTube channel Mandola classes में। दोस्तों मैं हूं चंदन और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं जैसा कि NTPC मार्च वन को यानी फर्स्ट शिफ्ट में जितने क्वेश्चन पूछे गए हैं फर्स्ट टू में, वो मैं आज कवर करूंगा math एंड Reasoning का, ठीक है। और मैं आपसे सबसे पहले माफ़ी चाहना चाहता हूँ, मा-, मतलब मांगना चाहता हूँ, क्योंकि मैं तीन दिन से वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था कि मतलब किसी स्थान पे चला गया था, उसके लिए I am sorry. लेकिन अब लगातार आपको वीडियो मिलता रहेगा, तो ज़्यादा समय न लेते हुए इस वीडियो को चालू करते हैं, ध्यान से देखते रहिए। देख लीजिए, यानी इस पर है मैं क्वेश्चन जो पूछा गया है NTPC यानी फर्स्ट शिफ्ट में और सेकंड शिफ्ट में, उसका मैं पार्ट वन बता दे रहा हूँ, बाकी जो बचेगा पार्ट टू अगले वीडियो में बता देते हैं, ठीक है। तो ध्यान से समझते रहिए और देखते रहिए क्या कहता है, ठीक है। देखिए क्या कहता है कि दो पाइप, ठीक है, दो पाइप ए तथा बी एक टैंक को क्रमशः 20 मिनट तथा 40 मिनट में भर सकते हैं। यदि दोनों पाइप को खोल दिया जाए तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा, ठीक है। दो पाइप है, इस तरह के मैंने क्वेश्चन करा दिया था। देखिए ए है जो 20 मिनट लेता है और दूसरा पाइप है बी, ये 40 मिनट लेता है। कह रहा कि यदि दोनों पाइप को खोल दिया जाए, तो मैंने बताया था कि दोनों को एलसीएम लेंगे, और एलसीएम किस तरह से लेंगे मैंने बताया था कि बड़ा संख्या को घेरा लगाइएगा, अगर उस संख्या को छोटी संख्या काट दे तो वही उसका एलसीएम हो जाता है। तो एलसीएम कितना हो जाएगा 40, कोई दिक्कत। आप देखिए इसको डिवाइड दीजिए तो ये कितना आ जाएगा, बीस दूनी चालीस और फिर चालीस से कम चालीस। आप क्या कर रहा है कि दोनों पाइप को खोल दिया जाए यानी टंक को, तो कितने समय में भर जाएंगे, तो यानी चालीस हो गया टोटल, और इसका एफिशिएंसी दोनों का कितना हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हैं, सोलह सही यानी थ्री, आ, तेरह सही, सॉरी तेरह सही वन अपॉन थ्री हो जाएगा, तेरह तीन चालीस से चालीस बटा थ्री, करेक्ट आंसर ये। यानी जब इस ऑप्शन में ऐसे नहीं रहेगा तो ऐसे कर दीजिएगा, कोई दिक्कत। यानी बहुत शॉर्ट मेथड mandola method से यूज कीजिए और एक क्वेश्चन को हल कर लीजिएगा। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन देख लीजिए क्या कहता है, कहता है कि यदि ई बराबर ई बराबर फाइव हो, कोई दिक्कत नहीं। और कह रहा है कुछ कि हेन यानी एच ई एन, हेन बराबर कितना दिया गया है, सत्ताईस है। तो कह रहा है कि पी ई एन पेन बराबर व्हाट। तो बहुत इजी क्वेश्चन है, देख लीजिए पी का कितना होता है, देखिए पी ई एन है, यहीं पर सोलह, पी के सोलह हो जाता है, ई के फाइव हो जाता है, एन के चौदह हो जाता है। बस इस सब संख्या को क्या कर लीजिए आपस में जोड़ लीजिए, ठीक है। तो देखिए छः चार दस और पाँच पंद्रह हो गया और एक एक दो एक तीन हो गया, तो करेक्ट आंसर पैंतीस। कोई दिक्कत नहीं ना।
तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की।
देख लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, यदि दो संख्याओं का एलसीएम तथा एचसीएफ इतना है, देखिए एलसीएम दिया गया है, ठीक है, सात सौ अस्सी और एचसीएफ दिया गया है चार, फर्स्ट संख्या दिया गया है ट्वेंटी सिक्स यानी छब्बीस और सेकंड संख्या पूछ रहा है भाट। तो देखिए इस तरह के क्वेश्चन को मैंने फार्मूला से ही बता चुका हूँ, ठीक है, नहीं बताया तो देख लीजिए। इसका एक फार्मूला होता है एलसीएम और गुने एचसीएफ और बराबर first number into second number. तो एचसीएफ कितना है सात सौ अस्सी और इंटू एचसीएफ कितना है चार, फर्स्ट नंबर ट्वेंटी सिक्स है और सेकंड नंबर हमको निकालना है। कुछ नहीं कीजिए, देखिए छब्बीस तिया अठहत्तर कट गया, कोई दिक्कत, तो सेकंड संख्या कितना हो जाएगा चार तिया बारह, एक सौ बीस हो गया आंसर। उतना करने की जरूरत ही नहीं है, है ना। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, दो संख्याओं का अनुपात फाइव इज टू एट है, यानी पाँच इंटू पाँच अनुपात आठ है। दो संख्या तो मान लेते हैं एक संख्या ए है और दूसरी संख्या कितना है बी है। ये दोनों संख्याओं का अनुपात कितना दिया गया है, यानी पाँच रेशियो आठ, यानी पाँच अनुपात आठ दिया गया है और उनका अंतर अड़तालीस है, तो छोटी संख्या क्या होगा। ध्यान से समझिएगा इसको किस प्रकार से हम बनाते हैं। इसका अंतर हमको पता है कितना का अंतर है, तीन का अंतर है, तो तीन यूनिट बराबर कितना हो जाएगा अड़तालीस, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा, तो देखिए अड़तालीस और बटा में तीन, तो सोलह तिया अड़तालीस। तो क्या करा कि सबसे छोटी संख्या, तो ये दोनों में सबसे छोटी संख्या कौन है, पाँच है ना, तो पाँच यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, तो पाँच गुने सोलह, तो सोलह पाँचे अस्सी, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत, ये सब क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान से देख लीजिएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देख लीजिए एक Reasoning का सवाल है, क्या कहता है कि डी बराबर डी अनुपात बीस है और समानुपात जे के अनुपात, यहाँ पर एक डैश है, यहाँ पर ये पूछ रहा है इसका मान क्या होगा, तो ध्यान से समझिएगा। डी के पाँच अरे डी के चार होता है, ई के पाँच होता है। देखिए डी के कितना है चार, ई के पाँच, इसको मल्टीप्लाई कर दिए तो आगे कितना बीस। तो उसी प्रकार देखिए जे के कितना होता है दस और के के ग्यारह, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ दस, हो गया आंसर। उतना करने की जरूरत ही नहीं है, एग्जाम में देखिए और आंसर मारिए, है ना। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की।
देख लीजिए क्या कहता है, दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या को हल कीजिए।
इसको हम ऑप्शन से ही कर लेंगे, है ना। देखिए आठ माइनस ग्यारह है, दूसरा है, ठीक है, कितना है इसको में है वन और माइनस चार है, तीसरा कितना है सात माइनस दस है, और चौथा कितना है तीन माइनस पाँच है। ठीक है, ध्यान से समझिएगा, एक वन माइनस टू है। देखिए इसको सबसे पहले अंतर देखिएगा कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, इसका कितना हो जाएगा ये भी थ्री हो जाएगा, है ना, और इसका कितना हो जाएगा ये भी थ्री हो जाएगा, सब माइनस में रहेगा। अब इसको देख लीजिएगा, इसको घटाइएगा तो कितना आ जाएगा, माइनस के टू आ जाएगा। तो देखिए ध्यान से, ये तीनों संख्या हमको सेम टू सेम लग रहा है, लेकिन ये लग रहा है इसका मतलब है कि यही संख्या हो जाएगी, है ना, विषम जो रहेगा यही संख्या हो जाएगी। ये सब क्वेश्चन है, है ना। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की।
देखिए क्या कहता है कि अंग्रेजी वर्णमाला में आपके दाईं ओर से नौवें और बाईं ओर से छठवें अक्षर के ठीक बीच में कौन सा अक्षर होगा।
तो इस तरह के क्वेश्चन में कुछ नहीं, जब हम लोग राइट से पूछ रहा है कि मान नौवा, तो राइट से नौवा कुछ होता है आर का स्थान होता है, जिसका मान होता है कितना अठारह, ठीक है। और ये आर इसको राइट से है, ठीक है, आर आर का मतलब राइट समझिएगा, और लेफ्ट से समझिएगा कितना कि अंग्रेजी वर्णमाला में लेफ्ट से, लेफ्ट से समझिए कि इसको समझिए कि छोटा आर लिखता हूँ, आर का मतलब राइट, और लेफ्ट से छठवें स्थान यानी राइट से देखिए समझिए कि नौवें स्थान पर है, और लेफ्ट से कितना है छठवें स्थान, तो छठवें स्थान एफ का होता है, जिसका मान होता है कितना छः, अति छः होता है, ठीक है। बस दोनों के बीच की संख्या पूछा तो ये दोनों को जोड़ के और दूसरे डिवाइड कर दीजिए, अठारह सौ चौबीस और बटा में दो, तो आगे कितना बारह, तो बारह किसका होता है, तो होता है एल का, कोई दिक्कत, तो ये हो गया आंसर, ठीक है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन।
देख लीजिए एक और Reasoning का सवाल है, ध्यान से समझिएगा क्या कहता है।
देखिए ये सिक्स है, ठीक है, फिर कोमा एट है, फिर सत्रह है, फिर उन्नीस है, फिर अट्ठाईस है, और फिर तीस है, और यहाँ पर ये डैश है,
ठीक है। तो यह क्या कहता है ध्यान से समझिएगा।
तो इसका आंसर क्या होगा, ध्यान से इसका अंतर देखेंगे कितना का है, दो का, इसका कितना है आठ सात पंद्रह, ठीक है, आठ आठ सोलह यानी नौ का है, इसका अंतर कितना है दो का, इसका कितना है तो इसका भी नौ का है, इसका कितना है दो का, तो आखिरी में कितना का होगा नौ का, तो बस इसको मैं ऐड कर दीजिए तो ये कितना हो जाएगा थर्टी नाइन, तो यही हो गया करेक्ट आंसर। कोई दिक्कत नहीं ना। तो चलते हैं।
देख लीजिए क्वेश्चन क्या कहता है कि किसी संख्या को छः से विभक्त करने पर शेषफल तीन प्राप्त होता है, तो उस संख्या के वर्ग को छः से विभक्त करने पर शेषफल क्या होगा।
देखिए कोई संख्या है, ठीक है, तो इसको क्या करेंगे, जो शेषफल जो बचेगा ना, शेषफल कितना प्राप्त होता है, तीन प्राप्त होता है। और इस कारण कि इस संख्या के वर्ग को तो क्या करेंगे हम शेषफल के वर्ग कर देंगे, और इसके वर्ग को हम क्या करेंगे छः से डिवाइड कर देंगे, तो छः से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना बचेगा, तीन बचेगा, तो यही करेक्ट आपका आंसर हो जाएगा, उतना करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो कृपया Mandola Classes को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तब तक मिलेंगे अगले क्लास में, तगला थैंक यू।